अगली खबरी ओर हर्याना के शहर इस्थानिय निकाय मंतरी सुभाश सुधा का बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा कि शहर इस्थानिय निकाय विभाग में कुछ दिक्कतें आ रही थी उनको दूर करने के लिए लगतार बैठकेंगी गई पहला फैसला लिया गया है कि क्रिशी भूमी पर NDC की जरूरत नहीं पड़ेगी सीधी रजिस्टरी होगी और इसमें कोई डवलपमेंट रिचार्ज नहीं जमा करवाना होगा 252,000 को फायदा होगा वहीं शहर इस्थानी निकाय विभाग में एक हाली प्लॉट पर टेक्स देकर NOC मिल जाएगी इको ग्रीन का कल टेंडर रद कर दिया गया है और सुभाश सुधा ने कहा कि 30 जून तक प्रदेश भर में कूड़े के धेर खतम होगी और इस पर कोता ही बरतने वाले दिकारियों पर भी कारवाही होगी वहीं उन्होंने निकाय चुनाव को लेकर कहा कि इसको लेकर पत्र आया है जिस पर चर्चाथ चल रही है कि अंदर पढ़ती है उसके अंदर किसी पकार की NDC की कोई जूतनी पड़ेगी इस पकार की भूमी का मालिक सीधे तोर पर अपनी जिस्टी करा सकता है कोई इसको NDC लेने की जोटने पड़ेगी जो मुश्मल निमट के अंतर आती है वस्त अबाव मनें यह किया है ऐसी जो पपोटी है उसके अंदर ना तो आपको उसके अंदर आपको कोई पपोटी टैक्स जमा कराने की जोट पड़ेगी ना कोई ड्वायलमेंट चारिज जमा क लाट पड़े थे उनके अंदर हमने किया कि खाली पार्ट को बेचने के रुटी भी हो दे दी उनको इसके लिए प्रार्थी को पर्टी टेक्स पर अन्या बकाय शुप आधी जम्ह कराने के बार नोन डूर जारी कर दे जाएगा जिसके अधार पर वे अपनी स्पत्ति को कर देगा वे अपनी स्पत्ति बेचने के लिए इस तरह की छे लाख पचासी जार जो है स्पत्य को लाम मिलेगा व्लाट डोरा के अंदर कुझ रेंटिफिशन कर देगा कि मैं इसका मालिक हूं तो उसको छे लाख पचासी जार कर मिलेगा